Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो जैसा कि आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं डायरेक्शन एंड डिस्टेंस का पार्ट टू। अगर हम बात करें प्रीवियस सेशन की तो प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने पार्ट वन को डिस्कस किया। बात करें अगर हम इस पर्टिकुलर चैप्टर की तो मैंने आपको प्रीवियस सेशन में ही बताया था, फिर आपका एग्जाम कोई भी हो, चाहे वो बैंक हो, एसएससी हो, रेलवे हो या कोई भी आपका स्टेट लेवल एग्जाम हो, रीजनिंग सेक्शन की अगर हम बात करें तो आपको इस पर्टिकुलर सेक्शन से या इस पर्टिकुलर टॉपिक से आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। कुछ और महत्वपूर्ण अगर हम बातें कर लें तो CGPSC लाइव क्रैश कोर्स जो हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे थे, यानी कि रीजनिंग सेक्शन की अगर हम बात करें तो रीजनिंग सेक्शन आपका कंप्लीट हो चुका है। और अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर सेशन की तो जिन्होंने अभी तक इस पर्टिकुलर सेशन को नहीं देखा वो जाकर के इस सेशन को वॉच कर सकते हैं। क्यों ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है अगर इसकी मैं बात करूं तो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा था, ना केवल सीसैट के पॉइंट ऑफ व्यू से बल्कि अगर हम बात करें जो आपका समपरीक्षक का एग्ज़ाम हुआ, हम बात करें आपका मंडी निरीक्षक का एग्ज़ाम हुआ, ठीक है, तो अभी आपके अपकमिंग वीक्स में अगर मैं बात करूं तो आपका डाटा एंट्री ऑपरेटर का भी एग्ज़ाम होना है या जो आपका प्रीवियस एग्ज़ाम हुआ डाटा एंट्री ऑपरेटर का, तो इन सभी एग्ज़ामों में कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो जो भी टॉपिक्स हम लोगों ने कवर अप किए, स्पेशली अगर आ, मैं बात करूं सम परीक्षक के एग्ज़ाम के पहले पहले तो आपके ऑलमोस्ट टॉपिक्स कवर अप हो ही गए थे, तो बच्चों को बहुत ही बेनिफिट हुआ इस सेशन को देखने के बाद। क्वेश्चंस आपके पूछे गए थे, कई क्वेश्चन तो बिल्कुल आपके एज इट इज़ पूछ लिए गए थे, क्लियर। उन क्वेश्चंस को मैं अलग से डिस्कस भी करूंगा जो आपके समपरीक्षक के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए थे। सभी क्वेश्चंस का मैं यहाँ पे रीजनिंग सेक्शन की बात करूँ तो एक वीडियो लेकर के आऊँगा जहाँ पे आपको पूछे गए प्रश्नों के उत्तर मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा, यानी कि क्वेश्चंस के सॉल्यूशन मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा। तो ये सारे के सारे अगर टॉपिक्स की मैं बात करूं जो भी वहाँ पे आपको कवर अप कराए गए हैं सीसैट के अंतर्गत, वो आपके अन्य जो स्टेट लेवल परीक्षाएं होती हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपने अभी तक सेशन को वॉच नहीं किया और आप स्टेट लेवल एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं या अपकमिंग वीक्स में जो एग्जाम्स आपके होने वाले हैं वहाँ पे अगर आप अपीयर होने जा रहे हैं तो इन सेशंस को ज़रूर देखें। क्लियर। चलिए अब हम बात कर लेते हैं आज के लेक्चर की। तो प्रीवियस अगर मैं सेशन की बात करूं तो प्रीवियस सेशन का जो लास्ट क्वेश्चन था वो आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, आप इसे देख सकते हैं। यानी कि बेसिक जो आपके डायरेक्शन एंड डिस्टेंस से रिलेटेड कॉन्सेप्ट थे उसको हम लोगों ने क्या किया था, डिस्कस किया था। और साथ ही साथ अब हम लोग आ गए थे नंबर ऑफ रोटेशन पर बेस्ड क्वेश्चन पे, जहां पे मैंने बताया कि जब आपको केवल और केवल डायरेक्शन बतानी हो तो आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करने की आवश्यकता नहीं है, आप डायरेक्टली ही क्या कर सकते हैं, आंसर दे सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। यदि मैं अगले पूछे गए प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे दिया है a man is facing towards east and turns through 45 degree clockwise, again 180 degree clockwise and then turns through 270 degree anti clockwise. पूछा है in which direction is he facing now. चलिए हिंदी की बात करें तो एक व्यक्ति पूर्व की ओर मुख किए हुए 45 डिग्री दक्षिणावर्त घूमता है, फिर से 180 डिग्री दक्षिणावर्त घूमता है और फिर 270 डिग्री वामावर्त घूमता है। अब उसका मुख किस दिशा में है ये आपको बताना है। इसके लिए यहाँ पे हम लोग मल्टीपल अप्रोच की बात करेंगे, साथ ही साथ कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को भी हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं मैप की। मैप की अगर मैं बात करूं तो आपको पता है यहाँ पे ईच डिवीजन की वैल्यू कितनी होती है, 45 डिग्री, जो कि हम लोगों ने लास्ट सेशन में डिस्कस किया हुआ था। अब यहाँ पे अगर बंदे के फेस की बात करें तो सबसे पहले उसका मुख कहाँ था, उसका मुख था पूर्व की ओर। और यहाँ पे बोल रहा है कि अब यहाँ से वह क्या करता है, 45 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यानी कि घड़ी की दिशा में या दक्षिणावर्त दिशा में घूमता है। तो अभी अगर मैं बात करूँ यहाँ से 45 डिग्री हम क्लॉकवाइज चलेंगे तो बंदे का फेस कहाँ जाएगा, टूवर्ड्स साउथ ईस्ट डायरेक्शन। और इसके बाद बोला फिर से 180 डिग्री दक्षिणावर्त, यहाँ से फिर से अगर हम 180 डिग्री दक्षिणावर्त जाएं तो ये हो गया 90 और ये हो गया 90। यानी कि करंटली अगर हम बात करें तो बंदे का फेस कहाँ है, तो बंदे का फेस है नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन की तरफ, यानी कि उत्तर पश्चिम दिशा की ओर। और यहाँ से बोल रहा है 270 डिग्री क्या करता है, वामावर्त घूमता है, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमता है। तो यहाँ से अगर हम 270 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आए तो ये हो गया 90, ये हो गया 90 और ये हो गया 90, यानी कि बंदे का फेस कहाँ जाएगा, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन, यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में आ जाएगा। 270 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज बोला था तो आप यहाँ से 90 डिग्री क्लॉकवाइज भी घूम सकते थे, आपका आंसर सेम आता। तो एक तो हो गया ये तरीका कि आप मैप बनाइए और मैप पे घूमते रहिए। दूसरे तरीके की अगर मैं बात करूं तो आपको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों की वैल्यूज़ को अलग अलग लिख लेना है और दोनों का क्या ले लेना है, डिफरेंस ले लेना है। क्लॉकवाइज की वैल्यू की बात करें तो एक दिया था आपको 45 डिग्री और एक दिया था आपको 180 डिग्री। एंटी क्लॉकवाइज की बात करें तो दिया था 270 डिग्री। क्लियर। दोनों के अगर हम डिफरेंस की बात करेंगे तो आपका दोनों का डिफरेंस आ जाएगा। देखो 180 में से अगर 270 घटाओगे तो बचेगा आपका 90 डिग्री किसका वाला, एंटी क्लॉकवाइज वाला, और 45 और 90 का डिफरेंस लोगे तो आ जाएगा 45 डिग्री किसका वाला, तो एंटी क्लॉकवाइज वाला। तो फाइनली अगर हम बात करें मैप पे तो आपको करना क्या था, आप देख रहे थे ईस्ट में और यहाँ से आपको चले जाना था 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, तो भी आपका आंसर आ जाता। तो यहाँ पे आपके पास मल्टीपल तरीके हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करने के, आप कोई भी तरीका क्या कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। ये हो गई एक बात। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपको नोट करके रख लेनी है। जैसे अगर हम बात करते हैं जब क्लॉकवाइज डायरेक्शन की या किसी भी आप डायरेक्शन की बात करें, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज की, जब हम बात करेंगे 90 90, 90 और 90। याद रखो हम सेम डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, चाहे वो क्लॉकवाइज आप कंसीडर कर सकते हैं या एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। या फिर आपको दिया हो राइट, राइट, राइट और राइट, या फिर आपको दो बार राइट और दो बार लेफ्ट, या फिर आपको दो बार राइट और अगेन दो बार राइट दिया हो। तो जब आपको चार बार 90 डिग्री दिया है तो आप मान लेते हैं मैप पे हैं, ठीक है, ईस्ट डायरेक्शन में जब चार बार आप 90 घूम करके आओगे तो वापस से आप वहीं पहुंचोगे, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, 0 डिग्री, आप वापस से वहीं पहुंच जाएंगे। चार बार राइट दिया है अगर आप ईस्ट में हैं तो एक राइट, दो राइट, तीन राइट, चार राइट, वापस से आप वहीं पहुंच जाओगे, यानी कि इसकी वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, 0 डिग्री हो जाएगी। दो बार राइट की अगर हम बात करें, एक राइट, दो राइट, और दो बार जब आप वापस से लेफ्ट जाओगे तो भी इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0 डिग्री आ जाएगी। और दो राइट से दो राइट को भी आप क्या कर सकते थे, कैंसिल कर सकते थे, यानी कि इसकी वैल्यू भी कितनी आ जाएगी, 0 डिग्री आ जाएगी। तो जब नंबर ऑफ रोटेशन पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे तो वहाँ पे एक दो टर्न नहीं होंगे, वहाँ पे आपके ऐसे बोलेगा कि 45 मान लीजिए ले लेता है राइट टर्न और ले लेता है 33 लेफ्ट टर्न। तो आप क्या करोगे, मान लेते हैं बंदे का फेस स्टार्टिंग में कहाँ था, ईस्ट में था। अब 45 राइट टर्न लिया तो हम 4 से डिवाइड करेंगे तो क्या बच जाएगा, एक राइट बच जाएगा, और इसको हम क्या करेंगे, 33 लेफ्ट को 4 से डिवाइड करेंगे तो एक क्या बच जाएगा, लेफ्ट बच जाएगा। एक लेफ्ट से एक राइट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, यानी कि वैल्यू क्या आ जाएगी, वही की वही आ जाएगी जिधर बंदे का क्या था, फेस था। तो जब हम मल्टीपल टर्न्स की बात करेंगे तो ये कॉन्सेप्ट्स आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो बोल रहा है Mohit goes 30 metre towards south then he takes a right turn. सबसे पहले आपको ये देखना है कि यहाँ पे करंटली फेसिंग पूछा है, तो स्ट्रक्चर ड्रॉ करके भी आप बना सकते हैं और स्ट्रक्चर को बिना ड्रॉ किए भी आप बना सकते हैं, कोई भी यहाँ पे आपको कठिनाई नहीं होने वाली है। तो सबसे पहले देख लेते हैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करके, यानी कि ये हो गया आपका 30 मीटर कहाँ जाता है, साउथ जाता है, then he takes a right turn. अब वह क्या करता है, अपने दाएं मुड़ता है और 60 मीटर चलता है, तो यहाँ से दाएं मुड़ेंगे तो ऑब्वियस सी बात है हम किधर जाएंगे, टूवर्ड्स वेस्ट। ये हो गया डिस्टेंस कितना, 60 मीटर, डायरेक्शन की बात करें तो वेस्ट। अब बोला निम्नलिखित में से कौन सा मोड़ उसे अपने स्कूल तक पहुंचने के लिए नहीं अपनाना चाहिए यदि उसका स्कूल उस दिशा के विपरीत स्थित है जिस दिशा में वह वर्तमान में देख रहा है। तो वर्तमान में तो वह कहाँ देख रहा है, वह वेस्ट में देख रहा है, यानी कि पश्चिम की ओर देख रहा है। It means उसका स्कूल डेफिनेटली कहाँ होगा, पूर्व की ओर होगा। और यहाँ पे बोला कौन सा मोड़ उसे नहीं अपनाना चाहिए, तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि कौन सा मोड़ उसे अपनाना चाहिए अगर उसे अपने स्कूल तक पहुँचना है तो। तो हम वो सारे मोड़ यहाँ पे ले सकते हैं जिसकी वैल्यू हमें क्या मिलेगी, जिसकी वैल्यू हमें मिल जाएगी 180 डिग्री। जैसे अगर हम मान लेते हैं यहाँ पे बोलते तीन राइट और एक लेफ्ट, या हम बोलते तीन लेफ्ट और एक राइट, तो अगर तीन राइट और एक लेफ्ट की आप वैल्यू देखेंगे तो यहाँ पे राइट से लेफ्ट हो जाएगा कैंसिल और दो राइट की वैल्यू कितनी मिलेगी 180 डिग्री। यहाँ पे एक लेफ्ट से एक राइट कैंसिल हो जाएगा, दो लेफ्ट की वैल्यू मिलेगी आपको 180 डिग्री, जो कि प्रीवियस क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी समझाया था। क्लियर। इसी प्रकार से वो क्या कर सकता था, छह राइट टर्न ले सकता था, छह लेफ्ट टर्न ले सकता था। वैल्यू ओवरऑल कितनी आनी चाहिए 180 डिग्री। तो ये सारे के सारे टर्न वो ले सकता है अगर उसे अपने स्कूल तक पहुंचने हैं तो। लेकिन यहाँ पे उत्तर कौन सा हो जाएगा, वो टर्न उत्तर हो जाएंगे जो कि उसे नहीं अपनाने चाहिए, यानी कि जिसकी वैल्यू 180 डिग्री ना आए वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे यहाँ पे उत्तर हो जाएंगे। तो अगर हम इस वाले ऑप्शन नंबर ए की वैल्यू देखें तो right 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 value कितनी मिली, जीरो डिग्री मिली, यानी कि एक ऑप्शन आपका हो सकता है। फिर अगर हम बात करें लेफ्ट से राइट कैंसिल और लेफ्ट से राइट कैंसिल, इसकी वैल्यू भी कितनी मिली, जीरो डिग्री मिली, यानी कि ये भी एक ऑप्शन हो सकता है। तीसरे की बात करें तो बोल रहा है बोथ ए एंड बी, तो यानी कि ए और बी दोनों ही आपके विकल्प हो सकते हैं, यानी कि ये दोनों ही मोड़ उसे नहीं अपनाने हैं यदि उसे अपने स्कूल तक पहुंचना है तो। यानी कि आंसर की हम बात करें तो क्या हो जाएगा, विकल्प सी। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। Rohan is facing south, he turns 135 degree in clockwise direction and then another 180 degree in the same direction and then 270 degree in the anti-clockwise direction. Which direction is he facing now? यानी कि बिल्कुल अभी आपका जो प्रीवियस क्वेश्चन से पहले क्वेश्चन करा उसी के जैसा क्वेश्चन है। तो अप्रोच की मैंने बात करी थी क्या कि हमें क्या कर लेना है, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज वाले को अलग अलग लिख लेना है, यानी कि दक्षिणावर्त और वामावर्त वाले को अलग अलग लिख लेना है। यानी कि बंदे का फेस कहाँ था, तो बंदे का फेस था साउथ में। क्लियर। क्लॉकवाइज वाली वैल्यू की बात करें तो 135 दिया है, फिर आपको दिया है 180 डिग्री, और एंटी क्लॉकवाइज वाली वैल्यू की बात करें तो 270 degree in the anti clockwise direction. Clear. और 135 से अगर 270 को हम यहाँ पे क्या करेंगे, डिफरेंस लेंगे, तो यहाँ पे आपका बचेगा 135, किसका वाला बचेगा, तो एंटी क्लॉकवाइज वाले का बचेगा। फिर 135 वाले से 180 का डिफरेंस लेंगे तो बचेगा कितना, 45, किसका वाला बचेगा, क्लॉकवाइज वाले का बचेगा। तो साउथ में देख रहा था तो क्लॉकवाइज में आपके पास बचा क्या, 45 डिग्री, तो साउथ से 45 डिग्री आप क्या करेंगे, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चले जाएंगे, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, साउथ वेस्ट यानी कि दक्षिण पश्चिम। क्लियर, आंसर क्या हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम, ऑप्शन नंबर बी। काफी आसान सा क्वेश्चन था, इसको अगर आप मैप पे बनाते तो भी देख लीजिए, देख कहाँ रहे थे, साउथ में। 135 डिग्री आप आते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो यानी कि यहाँ से यहाँ तक आए तो 90 और यहाँ से यहाँ तक आए तो 45, यानी कि 135 हो गया। फिर बोल रहा है 180 डिग्री फिर से आप कहाँ आते हैं, 180 डिग्री फिर से आप आते हैं क्लॉकवाइज, तो आपका फेस यहाँ हो गया। फिर बोला है 270 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, तो मैंने बोला 270 जाओ या 90 डिग्री क्लॉकवाइज चले जाओ, बात वही है। आंसर क्या आ जाएगा, साउथ वेस्ट यानी कि दक्षिण पश्चिम। दोनों ही तरीके आपके पास थे, आप किसी भी तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन को हल कर सकते थे। क्लियर, चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। सभी को फटाफट से यहाँ पे क्वेश्चन को क्या करना है, सॉल्व करना है, आंसर बताना है। चलिए तो बोला क्या है क्वेश्चन में, सबसे पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो बोला है गुलशन ने दक्षिण से उत्तर की ओर चलना प्रारंभ किया, यानी कि दक्षिण से कहाँ चल रहा है, उत्तर की ओर चल रहा है। तो दक्षिण से हम कहाँ जा रहे हैं, उत्तर की ओर जा रहे हैं। फिर उसके बाद बोला है वह समकोण पर दाहिनी ओर मुड़ा, यानी कि समकोण बोले तो 90 डिग्री और दाहिनी ओर मुड़े तो हमारा अगला मूवमेंट कहाँ हो जाएगा, टूवर्ड्स ईस्ट हो जाएगा। इसके बाद बोलता है पुनः समकोण पर दाहिनी ओर मुड़ा और फिर से हम 90 डिग्री के एंगल पर मुड़ते हैं राइट, यानी कि अगला मूवमेंट हमारा कहाँ हो जाएगा, टूवर्ड्स साउथ हो जाएगा। अंततः वह किस दिशा में चल रहा है, तो हमें पता है जो फाइनल मूवमेंट होता है बंदे का वही क्या हो जाएगा, फेसिंग भी हो जाएगा और उसका मूवमेंट जो है फाइनली वो भी सेम हो जाएगा। यानी कि अगर हम बात करें अंततः वह किस दिशा में चल रहा है, तो आप क्लियरली देख सकते हैं वह किस दिशा में चल रहा है, साउथ, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की। चलिए बोला है if north west is called south, यानी कि उत्तर पश्चिम को दक्षिण कहा जाए, उत्तर को दक्षिण पश्चिम कहा जाए और पश्चिम को उत्तर पूर्व कहा जाए, तो पूर्व की दिशा क्या होगी ये आपको बताना है। ठीक है, इससे पहले कि हम इस क्वेश्चन का आंसर दें, यहाँ पे हम लोग एक क्वेश्चन लिखते हैं, if Monday is called Wednesday, Tuesday is called Thursday, then what will be the day for Friday. यानी कि यदि सोमवार को क्या कहा जाए, बुधवार कहा जाए, मंगलवार को क्या कहा जाए, गुरुवार कहा जाए, तो शुक्रवार को क्या कहेंगे, ये आपसे पूछा गया है। क्लियर, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि अगर हम सोमवार को बुधवार बोल रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, दो दिन आगे बढ़ा करके हम दिन को क्या कर रहे हैं, कंसीडर कर रहे हैं। उसी प्रकार अगर हम मंगलवार को गुरुवार बोल रहे हैं तो दो दिन हम आगे बढ़ा के क्या कर रहे हैं, कंसीडर कर रहे हैं। और शुक्रवार को हम क्या बोल रहे हैं, क्या बोलेंगे, तो ऑब्वियस सी बात यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, दो दिन आगे बढ़ा के कंसीडर करेंगे, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, संडे। उसी प्रकार यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है north west is called south. तो नॉर्थ वेस्ट की अगर हम बात करें तो नॉर्थ वेस्ट ये हो गया आपका, और इसको हम बोल क्या रहे हैं साउथ, यानी कितने डिग्री का फर्क है, तो आप क्लियरली देख सकते हैं 135 डिग्री का फर्क है। क्लॉकवाइज के एंटी क्लॉकवाइज, तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अगला अगर हम देखें तो बोल रहा है north is called south west, north ये नॉर्थ को हम बोल रहे हैं साउथ वेस्ट, यानी कि अगेन कितने डिग्री का फर्क, 135 डिग्री का फर्क, क्लॉकवाइज के एंटी क्लॉकवाइज, तो एंटी क्लॉकवाइज। फिर बोला and west is called south east, यानी कि वेस्ट को हम क्या बोल रहे हैं, साउथ ईस्ट। यहाँ पे भी कितने का फर्क, तो यहाँ पे भी 135 डिग्री का फर्क, क्लॉकवाइज के एंटी क्लॉकवाइज, तो आप देखेंगे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। Then what will be the direction for east, तो ईस्ट में भी कितने का फर्क होगा फटाफट से बताइए। तो ईस्ट में भी हो जाएगा 135 डिग्री का फर्क, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा नॉर्थ वेस्ट, यानी कि option number D will be the right answer for the given question. यानी कि पूछे गए प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम। जितने का फर्क क्या हो रहा है बाकी सब में हो रहा है, उतने का फर्क हमें क्या कर देना है, पूछे गए दिशा में भी कर देना है। क्लियर। चलिए देखते हैं इसी प्रकार का एक और क्वेश्चन। यहां पे आपको बोला जा रहा है Sumit goes 5 kilometre then he takes a right turn, यानी कि सुमित क्या करता है, 5 किलोमीटर चलता है और फिर क्या करता है, दाएं ओर मुड़ता है। लेकिन 5 किलोमीटर किस दिशा में चलता है यह आपको नहीं दिया गया है। यानी कि अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आपको इनिशियल डायरेक्शन क्या करना होगा, निकालना होगा, यानी कि प्रारंभिक जो उसकी दिशा थी, प्रारंभिक जो जिस दिशा में वह क्या कर रहा था, मूवमेंट कर रहा था, वो दिशा आपको यहाँ पे बतानी है। तो ऐसे क्वेश्चन में क्या करना होता है, आपका जिधर से मन करे आप उधर से क्या कर लीजिए, स्ट्रक्चर बना लीजिए। और जैसे कि लास्ट क्वेश्चन में हमने देखा बिल्कुल वही अप्रोच आपका यहाँ पे भी लगने वाला है। बोल क्या रहा है सुमित 5 किलोमीटर चलता है, तो अब यहाँ पे डायरेक्शन मेंशन नहीं, तो जिधर आपका मन करे आप उधर बना सकते हैं। आपका मन कर रहा है टूवर्ड्स ईस्ट जाने का, आप टूवर्ड्स ईस्ट जाइए। आपका मन कर रहा है टूवर्ड्स नॉर्थ जाने का, आप टूवर्ड्स नॉर्थ जा सकते हैं। डिस्टेंस की बात करें तो कितना है, 5 किलोमीटर है। यहाँ पे डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 5 किलोमीटर। इतना क्लियर। चलिए आगे की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे बोला जा रहा है फिर वह दाहिने मुड़ता है और 4 किलोमीटर चलता है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, राइट मुड़ेंगे और कितना चलेंगे, 4 किलोमीटर।
और यहाँ भी हम क्या कर जाएंगे, राइट मुड़ जाएंगे और कितना चलेंगे, 4 किलोमीटर। चलिए इसके बाद अगर मैं बात करूं, यहाँ पे बोला गया है एंड फाइनली ही टेक्स, अच्छा एक और टर्न लिया है, उसके बाद अगर मैं बात करूं takes, he takes another right turn and goes 2 kilometre. वह फिर से क्या करता है, राइट मुड़ता है और कितना चलता है, 2 किलोमीटर चलता है। यहाँ भी हम क्या कर लेते हैं, फिर से राइट मुड़ते हैं और कितना चलते हैं, 2 किलोमीटर। चलिए दो अलग अलग तरीके से मैं स्ट्रक्चर बना रहा हूँ, इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आप किसी भी तरीके से स्ट्रक्चर बनाइए आपका आंसर सेम आने वाला है, उस पर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। और finally he takes a left turn and goes 5 kilometre. अंततः वह क्या करता है, अपने बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, 5 किलोमीटर चलता है। यहाँ पे अपने बाईं ओर मुड़ेगा, ये हो गया स्ट्रक्चर क्लियर। चलिए बात करें अगर हम क्वेश्चन की तो पूछा है then find the direction towards which he started his journey, यानी कि आपको क्या करना है, बताइए उसने अपनी यात्रा किस दिशा में प्रारंभ की। यदि यहाँ पे आपको लिखा गया at the same time he realises that he is facing towards south west direction, यानी कि इस समय वह क्या करता है, रियलाइज करता है कि उसका मुख किस दिशा में है, साउथ वेस्ट डायरेक्शन में है। यानी कि उसी समय वह देखता है कि उसका मुख किस दिशा में है, दक्षिण पश्चिम दिशा में है। तो आपको बताना है कि उसने अपनी यात्रा किस दिशा में प्रारंभ की। यानी कि 5 किलोमीटर चला, फिर दाईं ओर मुड़ा, फिर बाईं ओर मुड़ा, फिर दाईं ओर मुड़ा, और वह रियलाइज क्या करता है कि उसका मुख कहाँ है, दक्षिण पश्चिम दिशा में है। तो आपको बताना है उसने यात्रा अपनी किस दिशा में प्रारंभ की। तो अगर हमने स्ट्रक्चर इस प्रकार से बनाया तो हमारा जो आंसर आया वो क्या आ रहा था, वो आ रहा था साउथ। यानी कि हमारे अकॉर्डिंग उसका फेस कहाँ है, साउथ में है, जबकि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसका फेस कहाँ होना चाहिए, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसका फेस होना चाहिए साउथ वेस्ट डायरेक्शन में। यानी कि हम क्या कर दें, इस पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को अगर हम 45 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर दें तो पूरा का पूरा हमारा जो आंसर है, यानी कि इसका जो फाइनल फेस है वो कहाँ मिल जाएगा बताओ, साउथ वेस्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। क्लियर। तो जब हम फाइनल वाले को अगर यहाँ पे घुमाएंगे 45 डिग्री क्लॉकवाइज, तो ऑब्वियस सी बात है इनिशियल वाला भी क्या करेगा, घूमेगा 45 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। और अगर इनिशियल की बात करें तो अभी कहाँ है, ईस्ट है, और जब इस पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को हम घुमाएंगे, रोटेट करेंगे, तो ये भी 45 डिग्री घूम जाएगा। यानी कि आंसर क्या आ जाएगा, तो आंसर आ जाएगा साउथ ईस्ट। यानी कि उसने अपनी यात्रा किस दिशा में प्रारंभ की, तो साउथ ईस्ट। क्लियर। मान लेते हैं मैप हमने इस प्रकार से बनाया होता, तो मैप के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, चलिए मैप के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो हमारा जो आंसर आ रहा है फाइनल फेसिंग का वो कहाँ आ रहा है, ईस्ट आ रहा है। और यहाँ पे अगर हम बात करें बोला क्या गया है, तो बोला गया है कि बंदे का जो फेस है वो रियलाइज करता है कि किस दिशा में है, साउथ वेस्ट दिशा में है। यानी कि ईस्ट को हमें क्या करना होगा, साउथ वेस्ट बनाना होगा। यानी कि इस पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को हमें घुमा करके क्या करना होगा, साउथ वेस्ट बनाना होगा। तो अगर यहाँ पे फाइनल वाले की मैं बात करूँ तो फाइनल वाले में कितने का मूवमेंट होगा, देखिए फाइनल वाले की मैं बात करूँ तो फाइनल वाले में कितने का मूवमेंट होगा, तो फाइनल वाले में होगा 135 डिग्री का मूवमेंट, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, तो क्लॉकवाइज। क्लियर। तो जब फाइनल वाले में मूवमेंट होगा 135 का, तो ऑब्वियस सी बात है इनिशियल वाले में भी कितने का मूवमेंट होगा, 135 का। और इनिशियली हम जा कहाँ रहे थे, तो हम जा रहे थे नॉर्थ में, और नॉर्थ से 135 घूमेंगे तो भी हमारा आंसर क्या आ जाएगा, साउथ ईस्ट। यानी कि स्ट्रक्चर आप कैसा भी बनाइए, जितने का रोटेशन किसमें होगा, फाइनल में होगा, उतने का ही रोटेशन किसमें होगा, इनिशियल में होगा। आखिरी वाले मोड़ में हमें जितने डिग्री का क्या करना होगा, मोड़ लेना होगा, उतने ही डिग्री का मोड़ या घुमाव हम किसमें लेंगे, शुरुआती अपने डायरेक्शन में लेंगे और आंसर हमारा आ जाएगा। जिस प्रकार हम लोगों ने क्या किया था, प्रीवियस क्वेश्चन में किया था, यानी कि इस वाले क्वेश्चन में किया था। क्लियर। तो कभी भी इनिशियल डायरेक्शन निकालना हो अगर आपको, तो लास्ट से स्ट्रक्चर बनाने की जरूरत नहीं। कुछ लोग क्या करेंगे, यहाँ पे लास्ट से स्ट्रक्चर बनाना शुरू करेंगे, यानी कि फाइनली साउथ वेस्ट है तो यहाँ से बनाएंगे, फिर घूमेंगे, यानी कि आपके लिए क्या हो जाएगा, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। जिधर आपका मन करे बिल्कुल सीधा सीधा सा एक स्ट्रक्चर आप क्या करिए, ड्रॉ करिए। और फाइनली क्या करना है आपको, जितने का यहाँ पे जैसे मान लीजिए हमारा आंसर आ रहा है साउथ, लेकिन आना चाहिए था साउथ वेस्ट, तो हमें कितने डिग्री का रोटेशन लेना पड़ा, 45 डिग्री का। तो जब हमने फाइनली में क्या किया, फाइनल मूवमेंट में 45 डिग्री का रोटेशन लिया, तो इनिशियल में भी क्या करेंगे, 45 डिग्री का रोटेशन लेंगे। इनिशियल डायरेक्शन थी अपनी ईस्ट, तो आंसर आ जाएगा साउथ ईस्ट। अगर स्ट्रक्चर हमने इस प्रकार से बनाया होता तो ईस्ट को हमें क्या बनाना पड़ा, ईस्ट को हमें बनाना पड़ा साउथ वेस्ट, यानी कि ईस्ट को साउथ वेस्ट बनाने के लिए हमें रोटेशन कितना लेना पड़ा, 135 डिग्री क्लॉकवाइज। तो इनिशियली हम जा कहाँ रहे थे, नॉर्थ में, तो नॉर्थ से भी कितना मुड़ जाएंगे, 135 क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, आंसर क्या आ जाएगा, साउथ ईस्ट। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। और अगला क्वेश्चन है आपका शैडो बेस्ड क्वेश्चन। तो यहाँ पे शैडो से रिलेटेड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को हम लोग देख लेते हैं। जब हम बात करेंगे परछाई पर आधारित प्रश्नों की, यानी कि शैडो रिलेटेड क्वेश्चंस की, तो यहाँ पे हम बात करेंगे एक तो मॉर्निंग केस की, यानी कि सुबह के समय की, और दूसरा हम बात करेंगे इवनिंग केस की, यानी कि शाम के समय की। मॉर्निंग केस की जब हम बात करेंगे तो मॉर्निंग में यदि कोई पर्सन क्या होगा, फेसिंग टूवर्ड्स नॉर्थ होगा, यानी कि सुबह के समय जब कोई व्यक्ति उत्तर दिशा में देख रहा होगा तो मान लेते हैं ये हो गया आपका व्यक्ति ए, तो व्यक्ति ए की परछाई कहाँ बनेगी, व्यक्ति ए के बाईं ओर बनेगी। और जब कोई व्यक्ति क्या कर रहा होगा, दक्षिण दिशा में देख रहा होगा, मान लेते हैं व्यक्ति बी, तो व्यक्ति बी की परछाई कहाँ बनेगी, व्यक्ति बी के दाहिनी ओर बनेगी। इसी प्रकार जब हम बात करते हैं शाम के समय की, तो शाम के समय यदि कोई पर्सन कहाँ देख रहा होगा, उत्तर की ओर देख रहा होगा, तो उस व्यक्ति की परछाई कहाँ बनेगी, तो उसके दाहिनी ओर बनेगी। और शाम के समय जब कोई व्यक्ति कहाँ देख रहा होगा, दक्षिण की ओर देख रहा होगा, तो उस समय उसकी परछाई कहाँ बनेगी, व्यक्ति के बाईं ओर बनेगी। क्लियर? समझते हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करूं, बताइए सुबह के समय ए की परछाई ए के कहाँ बन रही है, तो आप कहोगे ए की परछाई कहाँ बन रही है, ए के बाईं ओर बन रही है। और यदि मैं आपसे पूछूं बताओ बी की परछाई बी के कहाँ बन रही है, तो बी की परछाई बन रही है बी के दाईं ओर। लेकिन यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूं बताओ ए की परछाई बी के कहाँ बन रही है, ए की परछाई बी के कहाँ बन रही है, तो ए की परछाई बी के रेस्पेक्ट में कहाँ बन रही है, दाईं ओर बन रही है। यानी कि जब भी दो व्यक्ति आमने सामने खड़े रहेंगे तो मेरी परछाई जिस ओर बनेगी, मेरे सामने वाले की परछाई भी कहाँ बनेगी, उसी दिशा में बनेगी, और उसकी परछाई जिस ओर बनेगी, मेरी परछाई भी कहाँ बनेगी, उसके रिस्पेक्ट में उसी डायरेक्शन में बनेगी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ए की परछाई बी के कहाँ बन रही है, तो ए की परछाई बी के दाईं ओर बन रही है, और बी की परछाई कहाँ बनेगी, तो बी की परछाई ए के बाईं ओर बनेगी। अगर हम यहाँ पे बात करें किसकी, इवनिंग केस की, तो इवनिंग केस में देखो ए की परछाई ए के कहाँ बनेगी, दाएं ओर बनेगी, और बी की परछाई बी के बाईं ओर बनेगी। लेकिन जब मैं बात करूंगा कि ए की परछाई बी के कहाँ बनेगी, तो ए की परछाई बी के बाईं ओर बनेगी, और बी की परछाई ए के कहाँ बनेगी, तो दाहिनी ओर बनेगी। क्लियर? चलिए, अगर यहाँ पे कुछ लोगों का सवाल है कि सर मान लेते हैं बंदे का फेस कहाँ हो, ईस्ट में हो, तो ध्यान दो मॉर्निंग टाइम में जब बंदे का फेस कहाँ होगा, ईस्ट में होगा, तो उसकी शेडो कहाँ बनेगी, बिहाइंड द पर्सन, यानी कि व्यक्ति के पीछे। और मॉर्निंग टाइम में अगर बंदे का फेस कहाँ होगा, वेस्ट में होगा, तो पर, परछाई कहाँ बनेगी, अहेड ऑफ द पर्सन, यानी कि व्यक्ति के आगे। इसी प्रकार अगर हम बात करें इवनिंग केस में जब कोई पर्सन कहाँ देख रहा होगा, ईस्ट की ओर देख रहा होगा, तो परछाई कहाँ बनेगी, अहेड ऑफ द पर्सन. और जब कोई व्यक्ति कहाँ देख रहा होगा, वेस्ट की ओर देख रहा होगा, तो परछाई कहाँ बनेगी, बिहाइंड द पर्सन, यानी कि व्यक्ति के पीछे। बट इन जनरल अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चन आपसे नॉर्थ और साउथ पर बेस्ड ही पूछता है। क्लियर? चलिए इसको फटाफट से आप लोग क्या कर लीजिए, नोट कर लीजिए, फिर हम लोग क्वेश्चन की बात करेंगे।
चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन की। क्वेश्चन में बोला, in a morning Riya and Rahul were talking with each other face to face. At the same time Riya realizes that her shadow was to the left of Rahul. Then find Rahul is facing towards which direction. यानी कि अगर हम बात करें, एक सुबह क्या था, रिया और राहुल एक दूसरे से आमने सामने क्या कर रहे थे, बात कर रहे थे। उसी समय रिया को पता चलता है या फिर रिया देखती है कि उसकी छाया राहुल के कहाँ बन रही है, बाईं ओर बन रही है। तो पता लगाएं कि राहुल किस दिशा की ओर उन्मुख है या तो राहुल का मुख किस दिशा में है, ये आपको बताना है। तो आप किसी को भी मान लीजिए रिया और किसी को भी मान लीजिए राहुल, मतलब कहीं भी आप रिया को रख सकते थे, कहीं भी आप राहुल को रख सकते थे। केस था मॉर्निंग का। अगर ये हो गई रिया तो यहाँ बनेगी रिया की परछाई, यहाँ बनेगी राहुल की परछाई, ठीक है। अब आ गए हम क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि रिया को पता चलता है कि उसकी छाया राहुल के कहाँ बन रही है, बाईं ओर बन रही है। ध्यान दीजिएगा। लेकिन अगर हमने स्ट्रक्चर इस प्रकार से बनाया, चूंकि केस किसका है, मॉर्निंग का है, स्ट्रक्चर हमने इस प्रकार से बनाया तो यहाँ पे रिया की परछाई कहाँ बन रही है, राहुल के दाईं ओर बन रही है। अब हम क्या करेंगे, अब हम एग्जाम में इसको पहले रिमूव करेंगे, फिर सुंदर सुंदर सा क्या करेंगे, चित्र बनाएंगे और उस चित्र में यहाँ पे रखेंगे किसको, राहुल को, और यहाँ पे रखेंगे किसको, रिया को, क्योंकि जब तक बना नहीं लेंगे तब तक मानेंगे नहीं, है ना। चलिए अब आप देखेंगे कि रिया की परछाई कहाँ बन रही है, राहुल के बाईं ओर बन रही है। तो देखो एग्जाम में क्या करना आपको बना लेना है सिर्फ और सिर्फ कितनी बार, एक बार। अगर वह गलत है, यानी कि अगर ये गलत है तो इसको रिमूव करने की, मिटा के दूसरा स्ट्रक्चर बनाने की आवश्यकता नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमें पता है कि अगर जब रिया क्या कर रही है, पूछा क्या राहुल का फेसिंग, तो अगर रिया जब उत्तर की ओर देख रही है, राहुल दक्षिण की ओर देख रहा है, तो रिया की परछाई कहाँ बन रही है, राहुल के दाईं ओर बन रही है। लेकिन प्रश्न में क्या दिया गया है कि रिया की परछाई कहाँ बननी चाहिए, राहुल के बाईं ओर बननी चाहिए। इसका मतलब ये है कि हम इसका जस्ट क्या कर देंगे, अपोजिट कर देंगे, तो रिया की परछाई कहाँ बन जाएगी, राहुल के बाईं ओर बन जाएगी। इट मीन्स अगर राहुल फेसिंग साउथ में आंसर हमारा गलत आ रहा है तो डेफिनेटली राहुल फेसिंग नॉर्थ में आंसर हमारा क्या आ जाएगा, सही आ जाएगा। इसको रिमूव करके हमें एक सुंदर सुंदर सा चित्र बनाने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। इसके हमें मार्क्स बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं मिलने जा रहे हैं। क्लियर? हमें केवल और केवल मार्क्स मिलेंगे आंसर के। तो हमें क्या करना है, आंसर मार्क करना है, अलग से स्ट्रक्चर बनाने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। क्लियर? चलिए फिर आपको दिया है, in a morning P and Q are facing towards each other at a crossing, if P shadow exactly falls to his left. यानी कि बात हो रही है फिर से किसकी, मॉर्निंग केस की हो रही है। पी और क्यू क्या कर रहे हैं, एक दूसरे की ओर देख रहे हैं। P shadow exactly falls to his left, ठीक है, पी की छाया ठीक उसके बाईं ओर पड़ती है, तो पी की छाया उसके बाईं ओर कब पड़ेगी, जब पी कहाँ देखेगा, टूवर्ड्स नॉर्थ देखेगा, तो उसकी छाया कहाँ पड़ेगी, उसके बाईं ओर। केस क्या है, मॉर्निंग। केस अगर यहाँ पे मॉर्निंग का है तो ऑब्वियस सी बात है, पूछा किसके लिए, क्यू का मुख किस दिशा में, तो ऑब्वियस सी बात है क्यू का मुख कहाँ हो जाएगा, टूवर्ड्स साउथ हो जाएगा, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बी का मुख कहाँ हो जाएगा, दक्षिण दिशा की ओर हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे आपके लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, लेकिन आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल आसान सा अप्रोच बता रहा हूँ, तरीका बता रहा हूँ, आपको उसको केवल और केवल फॉलो कर लेना है। One morning Mohan is in head stand position. जब भी आपसे बात करेगा हेड स्टैंड पोजीशन की, जब भी आपसे बात करेगा हेड स्टैंड पोजीशन की, तो आपको क्या कर लेना है, राइट और लेफ्ट की पोजीशन, यानी कि अगर हम बात करें आपकी पोजीशन ऑफ हैंड्स की, तो राइट और लेफ्ट हैंड की पोजीशन बिल्कुल सेम रहेगी। जैसे अगर मैं बात करूं अभी इस समय जो स्ट्रक्चर है इसके अकॉर्डिंग अगर मेरा फेस लेफ्ट वेस्ट डायरेक्शन में है तो ये हो गया मेरा लेफ्ट हैंड और ये हो गया मेरा राइट हैंड। यानी कि अगर मैं स्ट्रेट पोजीशन में हूं तो मेरा राइट हैंड किधर है, टूवर्ड्स नॉर्थ है, और लेफ्ट हैंड किधर है, टूवर्ड्स साउथ है। लेकिन जब मैं हेड स्टैंड पोजीशन में आऊँगा तो भी मेरा राइट हैंड कहाँ रहेगा, नॉर्थ ही रहेगा, लेफ्ट हैंड कहाँ रहेगा, साउथ ही रहेगा। चेंज कहाँ आएगा, मेरे फेसिंग के पोजीशन में, यानी कि अभी मेरा फेस अगर किधर है, टूवर्ड्स वेस्ट है, तो हेड स्टैंड पोजीशन में कहाँ हो जाएगा, टूवर्ड्स ईस्ट हो जाएगा। ठीक है, इसको हम लोग एक चित्र की सहायता से भी समझेंगे। उससे पहले हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन में आपसे बोला गया है Mohan is Mohan is in the head stand position if his right hand is in the south. ठीक है, तो अगर मैं नॉर्मल पोजीशन की बात करूं तो मैं नॉर्मल पोजीशन में मेरा राइट हैंड साउथ में कब होगा, जब मैं फेसिंग कहाँ होऊंगा, टूवर्ड्स ईस्ट में होऊंगा। ठीक है, जब मैं नॉर्मल पोजीशन में फेसिंग टूवर्ड्स ईस्ट होऊंगा तो मेरा राइट हैंड कहाँ होगा, टूवर्ड्स साउथ होगा। लेकिन जब मैं हेड स्टैंड पोजीशन में हूँ और मेरा राइट हैंड साउथ मेरा, इसके लिए मेरे को फेस का पोजीशन क्या करना पड़ेगा, टूवर्ड्स वेस्ट करना पड़ेगा, यानी कि फेस के पोजीशन में क्या आएगा, बदलाव आएगा। Then find in which direction he is facing. तो ऑब्वियस सी बात है, नॉर्मली अगर मैं देखूं मेरा राइट हैंड साउथ में कब होगा, जब मैं फेसिंग ईस्ट होऊंगा। लेकिन हेड स्टैंड की बात करें तो इसका जस्ट क्या हो जाएगा, ऑपोजिट हो जाएगा, यानी कि उत्तर की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, वेस्ट। इसको हम लोग चित्र के माध्यम से भी समझने का प्रयास करेंगे अगले क्वेश्चन में। चलिए, in an evening at the time of sunset a man is in head stand position, यानी कि इस बार हम बात करें किसकी, इवनिंग केस की। If his shadow falls towards his back, यानी कि इवनिंग में किसी व्यक्ति की परछाई उसके पीछे कब पड़ेगी, तो नॉर्मल पोजीशन में जब हमारे आगे की ओर पड़ेगी तो हेड स्टैंड पोजीशन में क्या पड़ेगी, हमारे पीछे की ओर पड़ेगी। तो नॉर्मल पोजीशन में जब हम कहाँ देख रहे होंगे, ईस्ट में देख रहे होंगे, तो हमारी परछाई कहाँ पड़ती है, अहेड ऑफ द पर्सन। लेकिन जब हम क्या करेंगे, हेड स्टैंड पोजीशन में होंगे तो हम क्या करेंगे, नॉर्मल पोजीशन में जब हमारी परछाई क्या पड़ती है, हमारे सामने की ओर पड़ती है, तो हेड स्टैंड पोजीशन में हमारी परछाई कहाँ पड़ेगी, हमारे बैक यानी कि बिहाइंड द पर्सन पड़ेगी। यानी कि अगर मैं बात करूं नॉर्मल पोजीशन में मेरी परछाई अहेड ऑफ द पर्सन यानी कि व्यक्ति के सामने की ओर कब पड़ेगी, जब मेरा राइट हैंड कहाँ होगा, टूवर्ड्स साउथ होगा, और लेफ्ट हैंड कहाँ होगा, टूवर्ड्स नॉर्थ होगा। क्लियर। और यहाँ पे अगर मैं बात करूं प्रश्न की, तो प्रश्न में क्या बोल रहा है कि परछाई व्यक्ति के पीछे की ओर बन रही है, तो पीछे की ओर कब बनेगी, जब नॉर्मल पोजीशन में मेरे आगे की ओर बनेगी, तो हेड स्टैंड पोजीशन में परछाई कहाँ बनेगी, पीछे की ओर बनेगी। लेकिन हैंड की पोजीशन क्या रहेगी, सेम रहेगी। बोला क्या गया है, towards his back, then find the direction of his right hand. तो राइट हैंड की बात करें तो राइट हैंड क्या हो जाएगा, साउथ ही हो जाएगा। इसको हम लोग चित्र के सहायता से समझने का प्रयास करते हैं। ये हो गया व्यक्ति, ठीक है, ये हो गया आपका पर्सन, चित्र में देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे कंसीडर करूं इवनिंग केस, चलिए पर्सन को देख लेते हैं। अगर हम ये लेते हैं इवनिंग केस, व्यक्ति अगर सीधा होता है, इसी व्यक्ति को अगर हम सीधा कर दें तो ऑब्वियस सी बात है इसका राइट हैंड कहाँ रहेगा, टूवर्ड्स साउथ रहेगा, लेफ्ट हैंड कहाँ रहेगा, टूवर्ड्स नॉर्थ रहेगा। लेकिन इसकी परछाई कहाँ बनती, अहेड ऑफ द पर्सन बनती। अभी व्यक्ति की परछाई कहाँ बनेगी, बिहाइंड द पर्सन बनेगी, यानी कि व्यक्ति की परछाई इधर बनेगी। और अगर हम बात करें इसके राइट हैंड के पोजीशन की, तो इसका जो राइट हैंड है वो कहाँ रहेगा, टूवर्ड्स साउथ रहेगा, और जो लेफ्ट हैंड है वो कहाँ रहेगा, टूवर्ड्स नॉर्थ रहेगा। तो चित्र के माध्यम से भी आप समझ सकते हैं। अप्रोच क्या लगाना है, बस इतना कर देना है कि नॉर्मल पोजीशन में अगर हमारा फेस किधर है, ईस्ट है, तो हेड स्टैंड पोजीशन में कहाँ हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। बस चेंज आपको यही करना है, बाकी राइट हैंड और लेफ्ट हैंड की पोजीशन में कोई भी बदलाव नहीं आएगा। यदि इस प्रकार का प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है तो इसको भी आप आसानी से हल कर सकते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। A clock is so placed that at 12 noon its hour hand point towards north west direction. यानी कि अगर हम बात करें 12 बजे की, तो hour hand points towards north west direction, यानी कि इन जनरल अगर हम बात करें तो क्लॉक में देखिए चलिए इन जनरल अगर हम बात करें तो यहाँ हो गया, इसको भी रिमूव करते हैं, ये हो गया आपका बारह, ये हो गया आपका छः, तीन, नौ, दस, ग्यारह, एक, दो, चार, पाँच, सात, आठ। तो अगर हम इसको क्या करें, डायरेक्शन मान लें, तो क्लियरली आप देख सकते हैं कि बारह बजे जो घड़ी की आवर हैंड है वो कहाँ होगी, टूवर्ड्स नॉर्थ डायरेक्शन में होगी। और अगर हमने क्या किया, डायरेक्शन को एट पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, क्योंकि अगर कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन आएगा तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा कठिनाई हो सकती है, और इसके लिए हम लोग यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण बातों को समझ लेते हैं। जैसे कि ये हो गया आपका नॉर्थ, ये हो गया आपका ईस्ट, ये हो गया आपका साउथ, ये हो गया आपका वेस्ट। क्लियर? ये हो गया आपका नॉर्थ वेस्ट, ये हो गया आपका नॉर्थ ईस्ट, ये हो गया आपका साउथ ईस्ट और ये हो गया आपका साउथ वेस्ट। चलिए अब अगर हमने कहा ओवरऑल अगर हम देखें तो यहाँ पे कितने डिग्री हो गए, तो ओवरऑल हो गए यहाँ पे, यहाँ से लेकर के यहाँ तक जब हम वापस जाएंगे तो टोटल एंगल कितने का हो गया, 360 डिग्री का हो गया। बोलो यहाँ तक क्लियर? ठीक है। फिर अगर मैं बात करूं टोटल एंगल हो गया अगर यहाँ पे 360 डिग्री का, और इस 360 डिग्री में आपके कितने डिवीजन्स हैं, तो आपके 8 डिवीजन्स हैं, यानी कि ईच डिवीजन की अगर हम वैल्यू की बात करेंगे तो ईच डिवीजन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 45 डिग्री हो जाएगी। और इस 45 डिग्री को हमने क्या किया है, 8 डायरेक्शंस में डिवाइड किया है। यानी कि अगर मैं बात करूं, जैसे मैं बोलता हूं बारह बज के पाँच मिनट, तो बारह बज के हम पाँच मिनट की बात करेंगे तो यहाँ पे हमें पता है ईच डिवीज़न की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 30 डिग्री हो जाएगी। कैसे हो जाएगी, तो 12 से वापस से हम 12 पे आएंगे तो कितने डिग्री हो जाएगा, 360 डिग्री हो जाएगा। और 360 को जब हम 12 से क्या करेंगे, विभाजित करेंगे, तो जो वैल्यू आएगी ईच डिवीज़न की वो कितनी आ जाएगी, 30 डिग्री आ जाएगी। क्लियर, बात समझ में आई। अब मान लेते हैं हमने कहा बारह बज के पाँच मिनट, बारह बज के पाँच मिनट का मतलब क्या हो गया, 30 डिग्री हम घूम गए। तो हमें इसको नॉर्थ ईस्ट कंसीडर करना है या फिर हमें इसको नॉर्थ कंसीडर करना है, ये एक महत्वपूर्ण मुद्दा है, तो इसको भी हम लोग समझ लेते हैं। इसको लेके कई बार हमारे पास कंफ्यूजन क्रिएट होती हुई दिखाई देगी, समझिए। ईच डिवीजन की वैल्यू हमने कहा कितनी हो गई, 45 डिग्री। अब यानी कि अगर हम बात करें नॉर्थ से टूवर्ड्स नॉर्थ ईस्ट की तरफ अगर हम जाएं, यानी कि इसको हम इस प्रकार से चार और भागों में अगर विभाजित करें यानी कि अगर हम बात करें नॉर्थ के लिए भी कितना होना चाहिए, 45 डिग्री होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। नॉर्थ ईस्ट के लिए भी कितना होना चाहिए, 45 डिग्री का एंगल होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। यानी कि अगर हम बात करें नॉर्थ को हमें 45 देना है तो नॉर्थ से टूवर्ड्स नॉर्थ वेस्ट की तरफ जाएंगे तो 22.5 डिग्री का इधर और 22.5 डिग्री का इधर हम क्या कंसीडर करेंगे, नॉर्थ। इसी प्रकार नॉर्थ ईस्ट से 22.5 डिग्री टूवर्ड्स नॉर्थ और 22.5 डिग्री टूवर्ड्स ईस्ट हम क्या मान के चलेंगे, north east. In the same way east की अगर मैं बात करूं तो 22.5 डिग्री टूवर्ड्स नॉर्थ ईस्ट और 22.5 डिग्री टूवर्ड्स साउथ ईस्ट हम क्या कंसीडर करेंगे, ईस्ट कंसीडर करके चलेंगे। तो यदि आपको यहाँ पे बोला जाता है समय क्या है, बारह बज के पाँच मिनट है, तो हमें पता है नॉर्थ से कितना केवल हमको कंसीडर करना है, 22.5 तक ही हमें नॉर्थ कंसीडर करना है। और जबकि एंगल हो गया कितने डिग्री का, 30 डिग्री का हो गया। It means ये किस, हम किस डायरेक्शन में कंसीडर करेंगे, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में कंसीडर करेंगे। और इसको जितना घटा के या बढ़ा के हमें बताया जाएगा तो एक्चुअल जो हमें टाइम दिया होगा या मिनट हैंड के बारे में मान लीजिए हमसे पूछा है तो वहाँ पे भी हम क्या करेंगे, उतने का रोटेशन करेंगे। जो आपसे पूछा गया प्रश्न था उसको आप आसानी से यहाँ पे क्या कर सकते थे, आंसर कर सकते थे, यहाँ पे कोई भी कठिनाई नहीं थी। लेकिन जब इस प्रकार की सिचुएशन बनती है तो ये आप क्या करेंगे, ध्यान में रखेंगे दो बातों को कि यहाँ पे एक डिवीज़न अगर हम बात करें तो कितने डिग्री का होता है, 30 डिग्री का होता है। और इसमें क्या होते हैं, 5 सब डिवीजन्स होते हैं, यानी कि 1 2 3 4 और 5। और एक सब डिवीज़न की वैल्यू की बात करें तो कितने डिग्री का होता है, 6 डिग्री का होता है। इसको जब हम लोग क्लॉक का चैप्टर क्या करेंगे, कवर अप करेंगे, तो वहाँ पे इन बातों को हम लोग और डिटेल से समझेंगे, क्लॉक से रिलेटेड जो भी आपके कंसेप्ट हैं। अभी हम लोग आ जाते हैं डायरेक्शन पे। अब यहाँ पे बोला गया है 12 बजे क्या होता है, hour hand points towards north west. तो सिंपली अगर मैं बात करूं 12 बजे होना कहाँ चाहिए था, नॉर्थ पे। दिखा कहाँ रहा है, नॉर्थ वेस्ट। कितने का फर्क, 45 डिग्री। क्लॉकवाइज के एंटी क्लॉकवाइज, तो anti clockwise. In which direction does it minute hands point at 1:30, यानी कि एक बज के तीस मिनट पे। तो ऑब्वियस सी बात है मिनट हैंड को कहाँ होना चाहिए था, 6 पे होना चाहिए था। लेकिन हमने क्या किया, जब आवर हैंड में 45 डिग्री का एंटी क्लॉकवाइज में रोटेशन लिया तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज में रोटेशन लेंगे। यानी कि आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, साउथ ईस्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की।
अगले प्रश्न की बात करें, चलिए, तो लिखा है M and N start walking in opposite direction from the same point, यानी कि हम बात करें एम और एन एक ही बिंदु से विपरीत दिशा में चलना प्रारंभ करते हैं। तो ये अगर बिंदु मान लिए तो विपरीत दिशा में ऐसे चल सकते हैं, ये अगर बिंदु मान लिए तो विपरीत दिशा में ऐसे चल सकते हैं, यानी कि किसी भी तरीके से उनका मूवमेंट हो सकता है। तो दोनों ही तरीके से हम यहाँ पे स्ट्रक्चर ड्रॉ करके देख लेंगे वन बाई वन। क्लियर। चलिए, तो सबसे पहले मान लेते हैं यहाँ एक क्या है, बिंदु है, एक बंदा है एम और एक बंदा है एन, विपरीत दिशा में चल रहे हैं, तो इसको भी हम एम मान सकते हैं और इसको भी एम एन एम मान सकते हैं, यानी कि एम या एन या यह कोई भी हो सकता है। क्लियर, एम भी हो सकता है और एन भी हो सकता है। अगली इंफॉर्मेशन की बात करें तो बोला है और 9 मीटर चलने के बाद दोनों दाईं ओर मुड़ते हैं। ठीक है, 9 मीटर चलने के बाद यानी कि यह 9 मीटर चला, ये भी 9 मीटर चला। अगर इसको एम माने तो ये किधर मुड़ गया, दाईं ओर मुड़ गया, और इसको एम या एन कोई भी माने ये दाईं ओर मुड़ गया। यहाँ तक क्लियर। दोनों दाईं ओर मुड़ते हैं और 12 मीटर चलते हैं, तो ये हो गया कितना, 12 मीटर, और ये भी कितना हो गया, 12 मीटर। तो एम और एन के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। तो यानी कि आप एक बार यहाँ पे देखो, एक बार यहाँ पे मैं एम लेकर के कंसीडर करूंगा और एक बार एन लेके कंसीडर करूंगा, और आप पाएंगे कि दोनों ही केसेस में आपका आंसर क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। एक बार एम को हम यहाँ मान लेते हैं, एन को हम यहाँ मान लेते हैं। दोनों के बीच की अगर हम दूरी की बात करें तो दोनों के बीच की दूरी यानी कितना हो जाएगा, यहाँ पे कलर चेंज कर लेते हैं, चलिए, यानी कि ये डिस्टेंस भी कितना हो गया, 12 हो गया, और टोटल ये वाला डिस्टेंस की बात करें तो कितना हो गया, ये डिस्टेंस हो गया 18। हमें निकालना है क्या, तो हमें निकालना है ये दूरी। क्लियर। अब बेस हो गया 18 और हाइट हो गई 24, यानी कि 24 और 18 का हम स्क्वायर करेंगे, यानी कि 18 का स्क्वायर प्लस 24 का स्क्वायर करेंगे बराबर किसके होगा, तो बराबर हो जाएगा किसके, 30 के स्क्वायर के। ट्रिपलेट वैल्यू मैंने आपको बताई थी, 18 3 का कितने गुना है, देखो 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर बराबर किसके होता है, 5 के स्क्वायर के होता है। तो 18 3 का कितने गुना है, 6 गुना है, 24 4 का कितने गुना है, 6 गुना है, तो यहाँ 5 का 6 गुना कर दोगे तो कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। यानी कि ये वाली जो वैल्यू है वो कितनी निकल करके आ जाएगी, 30। क्लियर, यहाँ तक बात समझ में आई। ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, 30। और अगर यहाँ पे मैंने कहा m की जगह पे हम n की जगह पे अगर हम यहाँ पे किसको रख दें, m को रख दें, और यहाँ पे हम एम की जगह पे किसको रख दें, एन को रख दें, तो भी एम और एन के बीच की दूरी क्या रहेगी, समान रहेगी, क्योंकि यहाँ पे दिशा से संबंधित कोई भी प्रश्न नहीं पूछा है, केवल और केवल आपसे दूरी पर आधारित प्रश्न पूछा है, यानी कि दूरी में कोई भी परिवर्तन आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्लियर? तो इस प्रकार का प्रश्न आता है तो भी आप इसको आसानी से हल कर सकते हैं। और ट्रिपलेट वैल्यू की बात करें तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है पूरे के पूरे चैप्टर में। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सबसे पहले मैं ये चाहूँगा कि आप लोग वीडियो को पॉज करें और इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करें, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे आप लोगों को सॉल्व करके बताऊंगा, आपको मैच करा लेना है। और कमेंट करके सबसे पहले तो ये बताना है कि कितने बंदों का, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हो, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कितने लोगों का इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही सही आया, कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं हुई बनाने में। सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। चलिए, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, बोल रहा है Romil walks 20 metre towards west direction. Romil क्या करता है, 20 मीटर वेस्ट डायरेक्शन में जाता है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो बोला गया है from, from his house and turn right and walk 20 metre from here, ठीक है। यानी कि रोमिल क्या करता है, 20 मीटर टूवर्ड्स वेस्ट डायरेक्शन में जाता है from his house and turns right and walk 20 metre. फिर से यहाँ पे क्या करता है, दाईं ओर मुड़ता है और 20 मीटर चलता है। आगे आपको बोला गया from here he climbs to the top of a 10 metre pillar, और यहाँ से क्या करता है, वह एक 10 मीटर के पिलर पे चढ़ता है। Clear? Then find the distance between his current position from the starting point. अब सबसे बड़ा मुद्दा तो यह था कि यहाँ से हम पिलर ड्रॉ कैसे करें, पिलर ऐसे ड्रॉ करें, पिलर ऐसे ड्रॉ करें कि पिलर ऐसे ड्रॉ करें, ठीक है। ये एक महत्वपूर्ण मुद्दा हो जाता है, यानी कि ऐसे ड्रॉ करेंगे तो आंसर अलग आएगा, ऐसे करेंगे तो अलग आएगा, ऐसे करेंगे तो अलग आएगा। पिलर हम ड्रॉ कैसे करें, यानी कि टू डी में तो ये हमको प्रॉपर बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन आप बना सकते हैं। मल्टीपल अप्रोच बताऊंगा, ठीक है। पहले थोड़ा सा टिपिकल अप्रोच समझ लीजिए, फिर इसको मैं डिटेलिंग करके दिखाऊंगा कि कैसे चीज़ें वर्क कर रही हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें 20 ये हो गया, 20 ये हो गया, तो अगर हम यहाँ से यहाँ तक की दूरी की बात करें तो ये कितनी हो जाएगी वैल्यू, ये हो जाएगी रूट एट हंड्रेड। बोलो ये हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, क्लियर। और यहाँ से वो चढ़ता है 10 मीटर के पिलर पे, तो जो पिलर का बेस होगा वो ये वाला बेस हो जाएगा पिलर के लिए बेस, और इस पे क्या हो जाएगा, वो 10 मीटर का क्या रहेगा आपका पिलर स्थित रहेगा।
और ये हो गई हाइट, ये हो गया बेस। इस बार हमें निकालनी है ये वाली दूरी। क्लियर? इस बार हमें निकालनी है ये वाली दूरी। तो ये वाली दूरी निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 10 का स्क्वायर करना पड़ेगा प्लस रूट एट हंड्रेड का क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर करना पड़ेगा, बराबर किसके होगी, ये वाली दूरी के बराबर होगी। तो 10 का स्क्वायर करोगे 100, रूट एट हंड्रेड का स्क्वायर करोगे 800, यानी कि वैल्यू कितनी आ जाएगी 900। और अगर हम 900 की बात करें तो 900 किसका स्क्वायर होता है, तो 900 होता है 30 का स्क्वायर, यानी कि आंसर कितना आ जाएगा 30 मीटर। लेकिन यहाँ पे इतने में बहुत सारे लोगों को अभी समझ में नहीं आया होगा। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, थ्री डी फिगर में समझने का प्रयास करते हैं। चलिए थ्री डी फिगर में हम लोग समझने का यहाँ पे प्रयास करते हैं पूछे गए प्रश्न के उत्तर के लिए। थ्री डी फिगर की बात करूं अगर मैं, तो ये आपको एक क्यूब दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस दूरी की अगर मैं बात करूं, चलिए रो, रोमिल क्या करता है, वेस्ट डायरेक्शन में अपने घर से चलना शुरू करता है और कितना चलता है, 20 मीटर। यानी कि अगर हम मान लें कि ये इनिशियल पॉइंट हो गया, यहाँ से यहाँ तक आया और ये दूरी हमने मान ली कितनी, 20 मीटर, ठीक है। अब यहाँ से क्या करता है, फिर से वो दाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, 20 मीटर चलता है। तो ये हम चल गए कितना, दाईं ओर, और डिस्टेंस की बात करें तो कितना हो गया, 20 मीटर। यानी कि चौड़ाई और अगर हम लंबाई की बात करें तो 20 और 20 बराबर है। अब ऊंचाई की अगर मैं बात करूं तो वो बोल रहा है 10 मीटर, तो यानी कि ये जो आकृति है फिर हमें क्या कंसीडर करना पड़ेगा, इसको क्यूबॉइड कंसीडर करना पड़ेगा, क्योंकि हाइट यहाँ पे हम अलग मानेंगे। यहाँ से वो चढ़ता है 10 मीटर के पिलर पे, तो पिलर की जो ऊंचाई है उसको हम अलग मान लेते हैं, यानी कि इसको हम मान लेते हैं 10 मीटर, और ये हो गया आपका 10 मीटर का पिलर। क्लियर, इतनी बात समझ में आई। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो हमें क्या निकालना है, इस बिंदु से इस बिंदु के बीच की दूरी। इन दो बिंदुओं की हमें क्या निकालना है, बीच की दूरी निकालना है। और इन दो बिंदुओं के बीच की दूरी की अगर मैं बात करूं तो डायगोनल ऑफ द क्यूबॉइड होगा कि नहीं होगा, ये बताइए मेरे को। डायगोनल ऑफ क्यूबॉइड हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। और डायगोनल ऑफ क्यूबॉइड की बात करें तो क्या होता है, under root L into B into H. Length की बात करें तो कितना था, 20 का स्क्वायर प्लस ब्रेथ की बात करें तो कितना था, 20 का स्क्वायर, और एच की बात करें तो कितना था, प्लस 10 का स्क्वायर। इस वैल्यू की बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, 400 प्लस 400 प्लस 100, कितना बन रहा है 900, जो कि किसके बराबर होता है, 30 के बराबर होता है, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा, 30 मीटर। क्लियर। तो इसको इस प्रकार से भी आप देख सकते थे, यानी कि इसमें से अगर मैं इस हिस्से को डिलीट कर दूं, यानी कि मैं शेप्स को अगर यहाँ से हटा दूं, देखिए शेप को अगर मैं हटा दूं तो जो आपकी आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है वो कुछ इस प्रकार से आपको आकृति दिखाई दे रही है। यानी कि अगर इसमें एक लाइन में सिंगल ड्रॉ कर दूं तो जो प्रीवियस मैंने यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करके दिखाया था, यानी कि ये वाला, इस स्ट्रक्चर की बात करें तो कुछ कुछ आपको वैसा ही स्ट्रक्चर दिखाई देगा जो कि हम लोगों ने यहाँ पे ड्रॉ किया था। तो इसको थ्री डी से भी मैंने समझा दिया और बाकी स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ करना है उससे भी मैंने यहाँ पे बात कर ली। क्लियर। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न की बात करें तो बोला है Amit and Aman start walking in the opposite direction from the same point, यानी कि फिर यहाँ पे वैसा ही प्रश्न आया, एक बिंदु से दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चलना शुरू करते हैं। And walking after 18 metres Amit covers a certain distance on his right and Aman on his left. यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें सेम पॉइंट था, एक को मान लेते हैं अमित, एक को मान लेते हैं अमन।
इसको अगर हम अमित मान लेते हैं तो इसको हम क्या मान लेंगे, अमन मान लेंगे। और एक बार हम क्या करेंगे, दोनों को चेंज करके भी देखेंगे। तो बोल रहा है Amit covers a certain distance on his right. अगर इसको हमने अमित माना तो अमित ने क्या किया, एक निश्चित दूरी तय की, मान लेते हैं दूरी कितनी हो गई एक्स। फिर उसके बाद बोल रहा है अमन ऑन हिज लेफ्ट, और अमन क्या करता है, अपने बाईं ओर चलता है, equal to the distance covered by Amit after taking right turn. यानी कि दाएं मुड़ने के बाद अमित ने जितनी दूरी तय करी उतनी ही दूरी अमन क्या करता है, बाएं मुड़ करके तय करता है। ठीक है, और स्टार्टिंग में दोनों कितना चले थे, 18 मीटर्स, यानी कि 18 मीटर्स ये चला था और 18 मीटर ये चला था। ये दूरी भी कितनी हो जाएगी, एक्स हो जाएगी। पूछा क्या है, then what is the distance between Amit and Aman. तो यानी कि अमित और अमन की अगर हम बात करें तो डिस्टेंस कितना होगा। तो अगर बात करें यहाँ पे दोनों की दूरी x है तो ऑब्वियस सी बात है ये दूरी भी कितनी हो जाएगी, 36 हो जाएगी। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि अगर हम अमित और अमन को क्या कर दें, चेंज कर दें, तो भी हमारा आंसर सेम आएगा या फिर कुछ अलग आएगा। तो चलो देख लेते हैं। एक पॉइंट ले लिए, इस बार हमने इसको मान लिया अमित और इसको मान लिया अमन। दोनों ने क्या किया, 18 मीटर की दूरी तय करी। अब ये अमन हो गया तो अमन कहाँ मुड़ता है, अमन मुड़ता है अपने बाईं ओर, और अमित कहाँ मुड़ता है, अपने दाईं ओर। दूरी दोनों की क्या हो गई, एक्स हो गई। तो भी यहाँ पे आप देखोगे कि जो दोनों के बीच का डिस्टेंस है वो कितना आ रहा है, 36 मीटर ही आ रहा है। यानी कि यहाँ पे कोई भी आपको चेंज होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है जो कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा था। ठीक है, डिस्टेंस मीटर में था या किलोमीटर में, 18 मीटर्स मीटर में ही था। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, 36 मीटर। यानी कि अगर आप यहाँ पे अमित को मानते हो तो अमित चला 18 मीटर, फिर एक सर्टेन दूरी वो तय करता है राइट मुड़ने के बाद, और वही दूरी अमन तय करता है, उतनी ही दूरी जो कि अमित राइट मुड़ने के बाद तय किया है उतनी ही दूरी अमन ने भी यहाँ पे तय करी। यानी कि अब दोनों के बीच की अगर हम डिस्टेंस की बात करेंगे तो दोनों के बीच का डिस्टेंस जो हो जाएगा वो क्या रहेगा, 36 मीटर रहेगा। चाहे आप इधर अमन को मान लीजिए, चाहे आप इधर अमित को मान लीजिए। अमित को मानते हैं तो ये स्ट्रक्चर आपका इस प्रकार से बनता, और अमन को माने हैं तो आपका स्ट्रक्चर इस प्रकार से बनेगा। लेकिन आंसर दोनों ही केसेस में क्या आएगा, सेम आएगा। क्लियर। चलिए कुछ मिसलिनियस क्वेश्चन है, फटाफट से इसकी हम लोग क्या कर लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं। एक व्यक्ति बिंदु ए से उत्तर दिशा की ओर चलना शुरू करता है और बिंदु बी तक पहुंचने के लिए 5 मीटर की दूरी तय करता है। यानी कि अगर हम मान लें, इसको थोड़ा सा मैं ऊपर कर देता हूं ताकि स्पेस हो जाए अपने पास स्ट्रक्चर बनाने के लिए। चलिए, तो अगर मैं बात करूं एक बिंदु, एक व्यक्ति बिंदु ए से उत्तर दिशा की ओर चलना शुरू करता है, यानी कि अगर इसको हम मान लेते हैं पॉइंट ए, और उत्तर की ओर चलना शुरू करते हैं बिंदु बी तक पहुंचने के लिए, और दूरी कितनी तय करते हैं तो पाँच मीटर, ठीक है। उसके बाद आपको दिया गया फिर वह अपने दाहिनी ओर मुड़ता है और बिंदु सी पर पहुंचने के लिए दस मीटर की दूरी तय करता है। तो यहाँ से हम मुड़ेंगे अपने दाहिनी ओर, ये हो जाएगा बिंदु सी, दूरी हो जाएगी दस मीटर। अगला अगर हम बात करें, वह पुनः अपने दाहिनी ओर मुड़ता है और बिंदु डी पर पहुंचने के लिए तीन मीटर की दूरी तय करता है, यानी कि इस बार दूरी जो होगी वो ए के कंपैरिजन में कम होगी। ये हो गया बिंदु डी और दूरी हो गई तीन मीटर। आगे की अगर मैं बात करूं तो बोला है बिंदु डी से वह बाएं मुड़ता है और बिंदु ई पर पहुंचने के लिए पाँच मीटर चलता है। यहाँ से जब आप बाएं मुड़ोगे तो किधर जाओगे, टूवर्ड्स ईस्ट जाओगे और बिंदु ई पर पहुंचने के लिए पाँच मीटर की दूरी तय करता है। क्लियर। आगे की अगर मैं बात करूं, बोला है फिर वह दो मीटर दक्षिण दिशा की ओर जाता है और बिंदु एफ पर पहुंचता है, यानी कि यहाँ से जब हम दो मीटर चलेंगे तो तीन और दो पाँच, ए के क्या आ जाएंगे, पैरेलल आ जाएंगे, और ये बिंदु कौन सा है तो बिंदु एफ है। फिर बोला है अंत में बिंदु एफ से बिंदु जी तक पहुंचने के लिए वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और दस मीटर चलता है। यहाँ से अब वो क्या करेगा, अपने दाईं ओर मुड़ेगा तो पाँच तो ये हो गया और ये दस था तो यानी कि इसका हाफ पाँच ये हो गया। क्लियर। और इस दूरी की अगर हम बात करें तो ये दूरी कितनी हो जाएगी, पाँच। नोट करके लिख लेते हैं। पूछा क्या है, चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या पूछा है, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है D is in which direction with respect to A. A के सापेक्ष डी किस दिशा में है। तो मैंने कहा था इस प्रकार के प्रश्न के लिए आपको क्या कर लेना होता है, जिस भी पॉइंट से पूछा गया है वहां पे आपको एक मैप ड्रॉ कर लेना होगा और मैप के अकॉर्डिंग देखोगे तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, नॉर्थ ईस्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, उत्तर पूर्व। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। What is the shortest distance between B and G, यानी कि आपको बताना है बी और जी के मध्य न्यूनतम दूरी कितनी है। तो ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे बिंदु बी, और अगर मैं बात करूं जी की तो ये हो जाएगा आपका बिंदु जी, ठीक है। बी और जी के बीच की अगर हम शॉर्टेस्ट डिस्टेंस की बात करें तो ये देखो बेस की अगर मैं बात करूं, देखो बेस की अगर मैं बात करूं तो कितना है पाँच, हाइट की बात करूं तो कितना है पाँच, यानी कि ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये वैल्यू हो जाएगी रूट ट्वेंटी फाइव, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी रूट ट्वेंटी, सॉरी ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव रूट फिफ्टी, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी रूट फिफ्टी।
क्लियर। अब रूट फिफ्टी यहाँ पे कहीं पे भी हमको ऑप्शन में दिया नहीं गया है। अब रूट फिफ्टी की अगर मैं बात करूँ तो पाँच को अंदर ले जाओगे तो कितना बन जाएगा बताओ, पाँच को अंदर ले जाओगे तो बन जाएगा पच्चीस, और पच्चीस का मल्टीप्लाई अगर यहाँ पे दो से कर दोगे तो कितना हो जाएगा पचास, यानी कि हम बात करें यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगर इसको निकालने का तरीका नहीं पता तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे पेयरिंग कर सकते थे। पेयरिंग की बात करें तो देखो इसको काटोगे तो आएगा कितना, दो से काटोगे यहाँ पे आएगा पच्चीस, फिर पाँच से काटोगे तो आएगा कितना पाँच, और फिर पाँच से काटोगे तो आएगा कितना एक। यानी कि पाँच का हमें पेयर मिल गया तो पाँच को हम रख लेंगे बाहर, और जिसका पेयर नहीं मिला उसको रखेंगे रूट के अंदर, यानी कि फाइव रूट टू क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। अगर आपको यह तरीका नहीं पता तो आप इसको इस प्रकार से भी हल कर सकते थे। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला है Sita walks ten kilometre towards east, from there she walks six kilometre towards west. यानी कि दस किलोमीटर पहले कहाँ जाती है, ईस्ट की ओर जाती है, और यहाँ से उसके बाद छः किलोमीटर टूवर्ड्स वेस्ट, और यहाँ से फिर छः किलोमीटर टूवर्ड्स वेस्ट आ जाती है, यानी कि ये दूरी कितनी हो जाएगी, चार किलोमीटर हो जाएगी। आगे की बात करें तो बोल रहा है then she walks three kilometre towards north, और यहाँ से क्या करती है, थ्री किलोमीटर टूवर्ड्स नॉर्थ जाती है, यानी कि ये दूरी कितनी हो गई, तीन हो गई। How far is she from her starting point, starting point ये हो गया, बेस हो गया चार, हाइट हो गई तीन, तो हाइपोटेनियस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। ट्रिपलेट वैल्यू के अंतर्गत ये सारी बातें मैंने आप लोगों को सिखाई हैं, इसमें कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली है। चलिए अगला बोला गया है Riya is facing north, she turns 90 degree in anti clockwise, then 180 degree in the clockwise, in which direction is she facing now. यानी कि 90 और 180 का अगर हम डिफरेंस लें तो बचेगा कितना, 90 बचेगा, और 90 किसका बचेगा तो क्लॉकवाइज का बचेगा। देख रही थी नॉर्थ, तो नॉर्थ से 90 क्लॉकवाइज आओगे तो आंसर क्या हो जाएगा, ईस्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल आसान से क्वेश्चन है। देखो जहां पे एक्सप्लेन करने वाले क्वेश्चन है वहां पे मैं बिल्कुल डिटेल में आपको एक्सप्लेनेशन दूंगा। बाकी जिन कॉन्सेप्ट्स को हम लोग क्या कर चुके हैं, बना चुके हैं, तो यहाँ पे क्वेश्चंस केवल और केवल प्रैक्टिस के लिए हैं, तो आप इसका फटाफट से आंसर करेंगे। चलिए, अमित बिंदु एल से चलना प्रारंभ करता है और तीन मीटर पूर्व की ओर बिंदु एम तक जाता है। ठीक है, बिंदु एल है, चलिए, बिंदु L से चलना प्रारंभ करता है और तीन मीटर पूर्व की ओर बिंदु M तक जाता है। तो ये हो गया बिंदु L, ये हो गया बिंदु M। दूरी की बात करें तो कितना हो गया तीन। आगे की बात करें तो बोल रहा है बिंदु M तक जाता है और फिर बाएं मुड़ता है और बिंदु N तक पहुंचने के लिए, यहाँ से बाएं मुड़ता है बिंदु N तक पहुंचने के लिए उसी दूरी का तीन गुना यात्रा करता है, यानी कि ये दूरी अगर तीन है तो ये कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। वह फिर से बाएं मुड़ता है और बिंदु L और M के बीच की दूरी का पाँच गुना यात्रा करता है, यानी कि L और M की दूरी है तीन, तो पाँच गुना यात्रा करेगा यानी कि पंद्रह। तो यहाँ तक निकाल दो तीन, तो ये हो जाएगा बारह। और किस बिंदु पे पहुँचता है और अपने गंतव्य O तक पहुँचता है, ठीक है। इसके बाद बोला है प्रारंभिक बिंदु और गंतव्य के बीच की न्यूनतम दूरी आपको निकालनी है, तो ये दूरी हो गई नौ, ये दूरी हो गई बारह, आपको निकाल लेना है हाइपोटेनियस, ये तीन का तीन गुना है, ये चार का तीन गुना है, तो पाँच का तीन गुना कितना हो जाएगा, पंद्रह मीटर हो जाएगा। यानी कि ट्रिपलेट वैल्यू पर बेस्ड बिल्कुल ईजी सा क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। A man is facing east, he turn 45 degree anti-clockwise. चलो, फेसिंग कहाँ है, ईस्ट है। एंटी क्लॉकवाइज में कितना चला, 45। फिर उसके बाद दिया और उसी दिशा में 180 डिग्री, फिर 180 डिग्री मुड़ जाता है उसी दिशा में, और फिर दक्षिणावर्त दिशा में 270 डिग्री। दोनों का डिफरेंस लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 90 डिग्री, यानी कि ये बात हम करें क्लॉकवाइज की, 90 और 45 का डिफरेंस लेंगे तो बचेगा 45। किसका वाला बचेगा, क्लॉकवाइज बचेगा, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा, south east, option number A. Clear. तो ये हो गई कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, ठीक है। बाकी आपको प्रैक्टिस शीट भी प्रोवाइड करा दी जाएगी जहां पे आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं बात करूं इस पर्टिकुलर लेक्चर की, तो इसका आपको शॉर्ट नोट्स भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा हमारे वेबसाइट के ऊपर, या फिर आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां पे भी देख सकते हैं। एप्लीकेशन के बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि आपको शेड्यूल मिल जाता है कि अपकमिंग वीक्स में आपको कौन-कौन से लेक्चर्स मिलने वाले हैं। साथ ही साथ आपको वहाँ पे प्रैक्टिस शीट, उसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो आपको शॉर्ट नोट्स, ठीक है, ये सारी सुविधाएं मिल जाती हैं। तो अगर आपके पास ऐप है तो वेल एंड गुड, बहुत बेहतर। अगर नहीं है तो आप वेबसाइट से जाकर के क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। ये हो गई बात किसकी, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस की। और नेक्स्ट क्लास की अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग एक नए चैप्टर के साथ में शुरुआत करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you.